नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर के जरिए संपर्क करने के बाद नौ लोगों की हत्या करने वाले एक शख्स को japan में फांसी की सजा दी गई है। इस हाई प्रोफाइल मामले ने पूरे japan को हिला करके रख दिया था। ट्विटर किलर के नाम से मशहूर टाकाहिरो शिराइशी को 2017 में तब गिरफ्तार किया गया था जब उनके फ्लैट से मानव शरीर के अंग बरामद हुए थे। पूछताछ में 30 साल के टाकाहिरो ने स्वीकार किया कि हत्याएं की थी और पीड़ितों के अंग छत बिछत किए थे। इनमें से अधिकतर महिलाएं थीं जिनको वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मिले थे। सीरियल किलिंग के इस मामले के सामने आने के बाद यह बहस उस समय तेज हो गई थी कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आत्महत्या पर कैसे बात की जाए। स्थानीय मीडिया के अनुसार मंगलवार को 400 से अधिक लोगों ने इस फैसले को सुना, जबकि कोर्ट में सिर्फ 16 लोगों को बैठने की जगह थी। अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोगों की इस केस के बारे में जानने और सज़ा के बारे में कितनी उत्सुकता थी। japan में सजाए मौत को लेकर लोगों का भारी समर्थन है और japan ऐसे कुछ विकसित देशों में शामिल है जहां पर सजाए मौत बरकरार रखी गई है। टाकाहिरो के ट्विटर के जरिए ऐसी महिलाओं को अपने घर बुलाते थे जो अपनी ज़िंदगी खत्म करना चाहती थी। वो महिलाओं से कहता था कि मरने में उनकी मदद करेंगे और कई मामलों में उन्होंने कहा कि वो उनके साथ खुद का जीवन भी समाप्त कर लेगा। japan की समाचार एजेंसी क्विडो ने इस मामले के हवाले से कहा कि उन्होंने अगस्त 2017 से अक्टूबर 2017 के बीच में 15 से 26 वर्ष के बीच की आठ महिलाओं और एक पुरुष की गला घोंटकर हत्या की और उसके बाद अंग को छत बिछत कर दिए। सीरियल किलिंग का ये मामला पहली दफ़ा उसी साल हैलोवीन पर सामने आया था, जब टोक्यो के नज़दीक जामा में टाकाहिरो के फ्लैट से शरीर के अंग बरामद हुए थे। जांचकर्ताओं को उनके फ्लैट से कई हाथ और पैरों की हड्डियों के साथ साथ नौ सिर मिले थे, जिसके बाद जापानी मीडिया उसके घर के बाहर हाउस ऑफ हॉरर कहा था। अभियोजन पक्ष ने टाकाहिरो के लिए मौत की सज़ा मांगी थी। उन्होंने भी हत्या करने और अंगों को छत बिछत करने की बात स्वीकार की थी। यानी कि जो अभियुक्त है, जो दोषी है, उसने भी मान लिया था कि हाँ उसने हत्या की, जबकि उसके वकील का कहना था कि ये मामूली धाराओं के तहत दोषी है क्योंकि सहमति से हत्या का मामला है, पीड़ितों ने हत्या की अनुमति दी थी। बाद में टाकाहिरो ने अपने वकीलों से अलग राय रखी और कहा कि नहीं, मैंने उनकी बिना सहमति के मारा। तो जिस जज ने फैसला सुनाया उसका कहना है कि कोई भी पीड़ित हत्या को लेकर के सहमत नहीं था, इसके बाद भी हत्या की गई। पिछले महीने 25 वर्ष की एक पीड़िता के पिता ने कहा था कि टाकाहिरो अगर मर भी जाता है तो भी वो उसको माफ़ नहीं कर पाएंगे। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस टाकाहिरो को लेकर के japan में कितनी नाराज़गी है और लोगों में गुस्सा है। आ, उन्होंने कहा था कि अभी भी मैं अगर किसी अपनी बेटी को की उम्र के किसी महिला को देखता हूं तो उसे अपनी बेटी समझ बैठता हूं। मेरा यह दर्द कभी नहीं जाएगा, मुझे मेरी बेटी लौटा दो। इन हत्याओं ने japan को हिला करके रखा उस समय भी, और अब जब उसको सजा हुई है तब भी जो पूरे japan में चर्चा का विषय है। और अब ये ग्लोबली चर्चा इस बात पे हो रही है कि किस तरीके से सोशल मीडिया का सहारा लेकर के एक एक करके नौ हत्याएं की गई।
तो अब देखते हैं कि कब फांसी पर लटकाया जाता है, क्योंकि अभी तो सज़ा सुनाई गई है, उसके सामने स्वाभाविक रूप से और भी लीगल ऑप्शन होंगे। इस खबर पे हमारी नज़र रहेगी, जैसे कोई अपडेट मिलेगा हम आपसे साझा करेंगे। आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें।